राधे कृष्ण फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल यश चेतना में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, साइंस के जितने भी इन्वेंशंस हुए हैं उनसे हमें फ़ायदा तो बहुत हुआ है, पर कोई कोई इन्वेंशन हमारे लिए एक समस ने हमारे लिए एक समस्या खड़ी कर दी है, हमारे लिए एक प्रॉब्लम बन गए हैं वो इन्वेंशंस। किसी किसी इन्वेंशन के कारण हम लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ गए हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसे इन्वेंशन के बारे में बताना चाहती हूँ जिसका इस्तेमाल मैं खुद भी कर रही हूँ। मोबाइल के थ्रू ही मैं आपके पास पहुँच पा रही हूँ, पर वो मोबाइल किस तरीके से हमारे लिए एक समस्या बन चुका है ये मैं आपको बताना चाह रही थी। इसके पहले आप मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं बताना चाह रही थी कि एक बार की बात है, हमारे पड़ोस में, मतलब हमारी ही बिल्डिंग नहीं, नेक्स्ट बिल्डिंग में एक फैमिली रहा करती थी। उसमें माता पिता, उनका बेटा, बहू और उनकी बेटी, ये सब रहते थे। और सबके पास अपने अपने मोबाइल्स, हर बंदे के पास अपने मोबाइल। वो तो आजकल फैशन भी हो गई है, ज़रूरत भी बना ली हम सबने। पहले तो एक ही फ़ोन हुआ करता था, उसी पे पूरे घर का सब कुछ काम चलता था, पर नहीं, आजकल हम सबको पर्सनल मोबाइल्स चाहिए। तो सबके पास अपने अपने मोबाइल्स। कुछ दिनों पहले की बात है, दोपहर में जो उनके पिताजी थे वो सोते थे और वो उठकर बाहर आए। जब वो बाहर आए उस वक्त उनसे ठीक से चला नहीं जा रहा था। उन्होंने बाहर आकर देखा कि ड्राइंग रूम में आए, उन्होंने देखा उनकी पत्नी, उनका बेटा, उनकी बहू और उनकी बेटी सब मोबाइल में लगे हुए हैं। Cut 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 लगे हुए हैं। कोई कुछ, कोई कुछ, कोई हंस रहा है मोबाइल में देखकर, कोई खुश हो रहा है, कोई जवाब दे रहा है। Means all were busy in the mobile, nobody even looked up and saw the father. उन्होंने किसी ने भी पापा की तरफ देखा ही नहीं, पत्नी तक ने अपने हस्बैंड की तरफ नहीं देखा। हस्बैंड ने अपनी पत्नी से कहा कि मुझे एक गिलास पानी दे दो, क्योंकि और उनके उनसे ठीक से बोला भी नहीं जा रहा था, उनका पूरी बॉडी पसीने पसीने हो रही थी। तो वो वाइफ ने अपनी बहू से कह दिया, बेटा ज़रा पापा के लिए पानी लेकर आओ एक गिलास। बहू पानी लेकर आई। जाते जाते वो भी मोबाइल में बिज़ी थी, अपनी मोबाइल की तरफ देखती जा रही थी।
अब बेचारे ससुर जी चुपचाप खड़े खड़े देख रहे थे। उसने ला के ससुर जी को पानी दे दिया। Means she did not even bother to see that he और if she must have seen उसने देख भी लिया होगा तो उसने ध्यान नहीं दिया कि ससुर जी की बुरी तरीके से पसीना बह रहा है बॉडी में। तो उसने कुछ नहीं, बस उन्होंने पानी पिया, फिर बड़ी मुश्किल से की हैंगर के पास गए और उन्होंने अपने स्कूटर की चाबियाँ निकाली। और वो चाबियों को लेकर धीरे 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 घर के बाहर पहुँचे। पर in the meanwhile nobody even bother to look at him कि पापा इतना धीरे क्यों चल रहे हैं, पापा इतना धीरे क्यों बोल रहे हैं। उनकी वाइफ ने भी ध्यान नहीं दिया। एनीवेज वो बाहर गए और बाहर जाके वो खड़े हो गए और उन्होंने अपने स्कूटर में चाबी लगा के उसको स्टार्ट करने की कोशिश करने लगे। अब वो किक मारे और वो स्कूटर स्टार्ट ना हो, वो किक मारे और स्कूटर ना स्टार्ट हो। तो इतने में उनका जो सर्वेंट बाहर गया हुआ था गंगाराम, वो वापस आ गया। उसने आके देखा, बोला, अरे बाबूजी, आपसे स्कूटर नहीं स्टार्ट हो रहा, लाओ मैं किक मार देता हूँ। और उसने ये बोलते बोलते उसने बाबूजी की शक्ल देख ली। उसको समझ में आ गया बाबूजी की तबीयत ठीक नहीं है। उसने कहा उसने कहा, ऐसे करो बाबूजी आपकी तब अरे आप कहाँ जा रहे हो? बोले, कुछ नहीं, मैं पास के हॉस्पिटल जा रहा था। बोले अच्छा बाबूजी, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही तो आप ऐसे करो, आप मेरे पीछे बैठ जाओ, मैं आपको लेके चलता हूँ। गंगाराम ने ये कहा और ये कहते कहते गंगाराम ने पास के हॉस्पिटल में फ़ोन कर दिया डॉक्टर को कि डॉक्टर साहब, मैं ऐसे ऐसे उनको लेकर आ रहा हूँ, उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, आप अपनी टीम तैयार रखिए। और गंगाराम ने उनको स्कूटर पर पीछे बिठाया और साथ में उनको लेकर चला गया। हॉस्पिटल पहुंचा तो टीम ऑलरेडी तैयार खड़ी थी। वहाँ डॉक्टर ने चेकअप किया और उन्होंने बताया इनको तो हार्ट अटैक आ गया है और सीवियर हार्ट अटैक है, इनका इमीडिएट ऑपरेट करना पड़ेगा, आप इनकी फैमिली को बुला लीजिए। तो गंगाराम ने मम्मी जी को फ़ोन किया, मम्मी जी ने पहली बार में फ़ोन नहीं उठाया और उधर गंगाराम के घर से भी फ़ोन आने, आने लगा। तो पर गंगाराम ने अपने घर से आने वाले फ़ोन को इग्नोर कर दिया। उसने सोचा मैं बाद में अटेंड कर लूँगा, पहले मैं देखूँ इधर। फिर उसने उनके लड़के को फ़ोन लगाया तो लड़के ने उठा लिया। तो गंगाराम ने बताया कि देखिए आपके पापा के साथ ऐसे ऐसे हो गया है और मैं उनको हॉस्पिटल लेकर आया हूँ, उनका इमीडिएट ऑपरेशन करना पड़ेगा, वो एडमिट हो गए हैं ऑपरेशन के लिए, आप लोग सब आ जाइए। अब उधर उसके घर से भी फ़ोन आया जा रहा, उसने ध्यान ही नहीं दिया उस तरफ कि चलो, उसने कहा मैं बाद में बात कर लूँगा, घर से फ़ोन आ रहा है तो मैं बाद में बात कर लूँगा। अच्छा, डॉक्टर उसके पास में लेटर लेकर आए कि आपको इस पर साइन करना पड़ेगा। तो गंगाराम ने कहा ये तो आप मुझे बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे रहे हो। तो डॉक्टर ने कहा यदि तो हम इन, इंतज़ार करते हैं इनके बेटे के आने का और साइन करने का, तब तक हम ऑपरेशन नहीं कर सकेंगे, कुछ भी हो सकता है। तो गंगाराम ने हिम्मत करके उस पेपर पे साइन कर दिया है और फिर उसने अपने तब तक पेपर पे साइन कर दिया। इधर इनकी वाइफ, बेटा, बहू, बेटी सब हॉस्पिटल में पहुँचे, पर जब तक वो लोग हॉस्पिटल में पहुँचे तब तक ऑपरेशन स्टार्ट हो चुका था। तो इन सब के आने के बाद गंगाराम ने अपने घर पे फ़ोन किया, तो उसके लिए तो एक बैड न्यूज़ इंतज़ार कर रही थी। गंगाराम के फादर को भी at the same time heart attack आया एंड ही एक्सपायर्ड। तो गंगाराम को तो जाना था, फिर वो तो अपने गांव चला गया। इधर बाबूजी का ऑपरेशन सक्सेसफुल था और आईसीयू में रहे दो तीन दिन। पर बाबूजी आईसीयू में एक बात नोटिस कर रहे थे, ये गंगाराम कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है, कहाँ चला गया? वो मन ही मन सोचते रहे, उन्होंने किसी से कुछ नहीं कहा। जब वो आईसीयू से बाहर प्राइवेट रूम में उनको एडमिट कर दिया गया ला, ला के, तब उन्होंने अपनी पत्नी से पूछा, बोले गंगाराम दिखाई नहीं पड़ता है, कहाँ गया वो? तो उनकी पत्नी ने कहा, सब चुप, क्योंकि उनमें से कोई भी उनको ये शॉकिंग न्यूज़ नहीं देना चाहता था। पर उन्होंने कहा क्या हुआ मुझे बताओ। वो डर गए, उन्होंने कहा कहीं गंगाराम को तो कुछ नहीं हो गया। तो उनकी पत्नी ने कहा नहीं गंगाराम ठीक है, गंगाराम के पिताजी चल बसे। चल बसे? ले हाँ, जिस समय गंगाराम आपको अटेंड कर रहा था, गंगाराम के घर से फ़ोन आ रहे थे और गंगाराम ने वो फ़ोन अटेंड नहीं किए। उसने सोचा आपको अटेंड करके वहाँ बात करेगा, और उसी समय गंगाराम के पिताजी को भी हार्ट अटैक आया था और वो चल बसे। दोस्तों, वो बाबूजी चुपचाप देखते रह गए, सोचने लगे, काश मेरी पत्नी ने, मेरे बेटे ने मेरी तरफ ध्यान दिया होता तो आज गंगाराम के पिताजी भी बच गए होते, क्योंकि मुझको फिर हॉस्पिटल मेरा बेटा लेकर आता, मेरी पत्नी लेकर आती, और गंगाराम फ़ोन अटेंड करके अपने गांव उनका पास ही में था, पंद्रह बीस मिनट के दूरी पर ही उनका घर था, तो गंगाराम तुरंत घर पहुंच जाता और अपने फादर को अटेंड कर लेता और उसके फादर बच जाते। तो फ्रेंड्स, मैं भी आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि ये जो फैसिलिटीज़ हमें मिल रही हैं, साइंस जो हमें फैसिलिटेट कर रहा है, उन फैसिलिटीज़ को कर्स मत बनने दीजिए, उनको एंजॉय कीजिए, बट उनको कर्स मत बनने दीजिए। Radhe Krishna friends, see you soon.